नमस्कार, मैं ऋचा सिंह और आप देख रहे हैं Cnews Bharat. सीएमएस केवल नाम ही नहीं बल्कि शिक्षा क्षेत्र में शिक्षा का एक ऐसे वटवृक्ष के रूप में पहचान बना चुका है जिसकी शाखाएं लगातार बढ़ती जा रही हैं और जिसके विद्यार्थियों ने विश्व में कई बड़े कीर्तिमान बनाए हैं, क्योंकि यहाँ की शिक्षण प्रणाली केवल ज्ञान ही नहीं देती बल्कि संस्कारों के साथ एक व्यक्तित्व निर्माण में भी मदद करती है। पहले इस परंपरा को प्रसिद्ध शिक्षाविद रहे जगदीश गाँधी द्वारा चलाया जाता रहा, पर बीते जनवरी उनका निधन होने के चलते इसकी जिम्मेदारी उनके साथी और उनके साथ कदम से कदम मिलाकर चलने वाली उनकी धर्मपत्नी भारती गांधी के ऊपर है। हमारे सहयोगी गौरव श्रीवास्तव ने सीएमएस संस्थापिका भारती गांधी से उनकी जिम्मेदारी को लेकर खास बातचीत की।
सीएमएस सिटी मोंटेसरी स्कूल यानी विश्वास, परंपरा और व्यवस्था तीनों को संजोकर जब कोई स्कूल बनता है तो सीएमएस कहलाता है। और साथ ही साथ ऐसा रिकॉर्ड जो अपने आप में एक अलग व्यवस्था दिखाता है कि वास्तव में जो भरोसा है उसके हिसाब से ही लगातार आगे बढ़ रहे हैं और तमाम कीर्तिमान स्थापित किए हैं। और सीएमएस की अगर बात करेंगे तो इनके विद्यार्थियों ने भी यहाँ पर नाम रोशन किया है, व्यवस्थाओं का, मेहनत का, उन नीतियों का जिसको लेकर लगातार सीएमएस चर्चा में बना रहता है, मेहनत के साथ, संघर्ष के साथ, निष्ठा के साथ, ईमानदारी के साथ और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि शिक्षण कार्य को बेहद संजीदगी के साथ निभाते हुए। हमारे साथ मौजूद हैं सिटी मोंटेसरी स्कूल की फाउंडर डायरेक्टर भारती गांधी जी। उनसे जानेंगे कुछ व्यवस्थाओं के बारे में कि क्योंकि अब यहाँ पर जगदीश गाँधी जी ने जिस परंपरा को आगे बढ़ाया था, किस तरह आगे बढ़ाएंगी और क्या यहाँ पर कुछ अलग बदलाव भी करती नजर आएंगी। क्या बोले?
आदरणीय भाई साहब, मैं आपके चरणों में प्रणाम करती हूँ, क्योंकि मुझे तो मालूम नहीं मैं क्या हूँ। मैं तो अपने को एक बच्चों का अध्यापक समझती हूँ और अध्यापक होने के नाते मैं श्री जगदीश गाँधी जी की बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने मुझे सद्ज्ञान दिया। और वो सद्ज्ञान ये है कि हमारे बच्चे जो अभी तक करीब पैंसठ साल हो गए हैं इसी विद्यालय में पढ़ रहे हैं और एक दिशा प्राप्त कर रहे हैं, और वो दिशा है कि उन्हें दुनिया से लड़ाइयाँ मिटानी है। तो उसके लिए हम लोगों ने शुरू किया कि हम संस्कारित करें बच्चों को। और संस्कारित करने के लिए हमारी प्रथम वरीयता है वो है प्रार्थना जो बच्चे करते हैं, और वो है मैं साक्षी देता हूँ हे मेरे परमात्मा कि तूने मुझे तुझे पहचानने के लिए उत्पन्न किया है और पूजा करने के लिए उत्पन्न किया है। तो बच्चे को अब ये दिशा है <coughs> प्रार्थना में जो कि वो रोज करता है कि मुझे भगवान को पहचानना है और उसकी पूजा करनी है। तो पहला प्रश्न उसके सामने आता है जो हम लोग उनको विधिवत बताते हैं कि भगवान को कैसे पहचानना है। तो भगवान को पहचानने के दो तरीके हैं जो हम जानते हैं। वो एक तो है प्रभु निराकार परम ब्रह्म परमेश्वर है, और दूसरा है सगुण उपासना। तो निराकार को तो ऋषि मुनि बहुत मुश्किल से जान पाए हैं, और हमारे बच्चे जल्दी कैसे भगवान को जाने, उसके लिए हमने उन्हें सगुण उपासना के बारे में बताया है कि हम जिस भी घर में पैदा हुए हैं उस घर में हमारे यहाँ पर माता-पिता कौन से भगवान की पूजा करते हैं। तो ज़्यादातर बच्चे हमारे बताते हैं जो हिंदू धर्म से हैं कि हम राम को जानते हैं और हम कृष्ण भगवान को जानते हैं। अर्थात भगवान के अवतारों को जानना ही भगवान को जानना है। तो उन्होंने अवतारों को पहचाना, अवतारों को जाना। उसके बाद आता है प्रभु की आज्ञा मानना। पूजा करना माने आज्ञा मानना। तो हमारे बच्चे अंग्रेजी में खूब बताते हैं, knowing the teachings of the manifestations of God which are written in their holy books. तो हमने कहा कौन सी होली बुक है आपकी? बोले भगवत गीता। छोटे बच्चे बताते हैं, दर्जा दो के बच्चे बताते हैं, रामायण। तो उनमें जो लिखा है उसको हमें अपने जीवन में ढालना है। तो ये जब छोटे-छोटे बच्चे जानते हैं, फिर हमारे स्कूलों में कम से कम साल में दो बार पेरेंट्स की डिवाइन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस होती है।
मतलब ए, मतलब डिवाइन को एजुकेशन माने पेरेंट्स भी आकर के इस दिव्य शिक्षा के बारे में बैठें और सम्मेलन में भाग लें। उसमें भी हम प्रेयर ये बताते हैं। और कई बार तो हंसी हंसी में हम कह देते हैं, अगर क्योंकि एक बार एक बच्चा यहाँ सामने से जा रहा था हमारे, तो हमने उसको रोका, उसके माताजी भी थी और पिताजी भी थे, तो हमने पूछा तुम कहाँ पढ़ते हो? बोले स्टेशन रोड ब्रांच पे। विच क्लास आर यू? तो बताया मैं सेकंड डी में हूँ। अच्छा बताओ तुम्हारे स्कूल की प्रेयर बताओ। तो उसने बता दी पूरी प्रेयर, उसने सब बताया जो मैं आपको बता रही हूँ। तो हमने उसकी माताजी से कहा अच्छा ये बताओ तुमने भगवत गीता देखी है अपने घर में? बोले नहीं स्कूल में देखी है, घर में नहीं देखी है। तो हमने उनकी माताजी से पूछा कि आपके यहाँ भगवत गीता है? बोले हाँ है। हमने कहा कहाँ रखी है? बोले वो तो टांट पे रखी है। तो हमने कहा उसे उतार के लाके मंदिर में लाके रखिए ताकि बच्चा भी उसे देखे, फिर उसको पढ़िए भी। तो आप कैसे पूजा करती हैं? तो उन्होंने कहा मैं यूं यूं पूजा करती हूँ। बच्चे से पूछा, उसने कहा मैं भी यूं यूं पूजा करता हूँ। तो हमने कहा नहीं, भगवान की पूजा करने का मतलब है जो ग्रंथों में लिखा है उसको पढ़ना और उसके अनुसार अपने जीवन को चलाना। तो इस प्रकार से बातें होती हैं हमारी। तो हम इससे बच्चों का संस्कार बना रहे हैं और <clears throat> हमारे बच्चों का संस्कार वास्तव में जो एक रिसर्च की गई थी, हमारे यहाँ एक थे मिस्टर परेल, तो वो यहाँ पे हमारे शिक्षा के गाइड थे। फिर उसके बाद में वो दक्षिण भारत के थे और आर्मी पब्लिक स्कूल से रिटायर होकर हमारे यहाँ आए थे। तो वो दक्षिण भारत में गए तो एक उन्होंने एक प्रश्न पत्र बनाया, तो वो प्रश्न पत्र ले जा कर के उन्होंने दक्षिण भारत के कुछ बड़े-बड़े स्कूलों में बच्चों को दिया और वही प्रश्न पत्र उन्होंने हमारे यहाँ के बच्चों को भी दिया। तो उसके जो उत्तर आए थे उनके उत्तरों में और हमारे बच्चों के उत्तरों में फ़र्क था। क्या फ़र्क था कि वहाँ के बच्चों ने कहा हमारे जीवन का लक्ष्य है <clears throat> खूब अमीर बनना, खूब जाके सफलता प्राप्त करना और ऐसे करना। और हमारे बच्चों ने कहा था हमें विश्व शांति करनी है, हमको दुनिया में एक सरकार बनानी है, उसके ज़रिए हम विश्व में शांति लाएंगे, लड़ाइयाँ बंद करेंगे। और हमारा जो नारा है, हम लोग जय जगत बोलते हैं, हमारा कोई भी बच्चा <clears throat> वो नहीं बोलता है नमस्ते वगैरह, स्कूल में केवल एक ही है जय जगत। जय जगत माने जगत का उत्थान हो, है ना, विक्ट्री ऑफ द वर्ल्ड, ये बच्चे कहते हैं। तो दूसरा ये भी कहते हैं वो कि वसुधैव कुटुम्बकम, क्योंकि हमारे यहाँ ये नारा हर बच्चा जानता है। तो इस प्रकार से हम बच्चों को, अपनों को और पेरेंट्स को, पेरेंट्स के फिर हम सबके वो लेते हैं फीडबैक। आजकल ये आ गया ना मोबाइल, तो इसके ज़रिए वो हमारे प्रश्न जो होते हैं उनका उत्तर उस पर लिख देते हैं। तो उन सब का जैसे एक सेमिनार, एक सम्मेलन में मान लीजिए 2000 पेरेंट्स इकट्ठे हुए तो 2000 हमें उनके उत्तर मिल जाते हैं कि आपको इसमें आकर के क्या लेके आप जा रहे हैं, आप इस सत्संग में आए, इसका नाम है, क्या नाम है इसका, डिवाइन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस, है ना।
फीडबैक, बिल्कुल
तो डिवाइन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस में जब आए तो क्या लेके जा रहे हैं, है ना। तो वो लिख के जाते हैं कि हम घर में, घरों में प्यार से रहेंगे, झगड़ा नहीं करेंगे और हम बच्चों को भी प्रेयर में बिठाएंगे और हम लोग भी प्रेयर करेंगे। ऐसे बहुत सी हमारी बहुत सारे प्रश्न हैं और इतने अच्छे उत्तर दे के जाते हैं। हमारे पास रिकॉर्ड है, ऊपर रखा भी है, हम दिखा भी सकते हैं आपको। तो इस प्रकार से हम बच्चों को संस्कारित करते हैं। धन्यवाद। जय जगत।
एक सवाल मेरा और रहेगा आपसे, चूँकि आपने व्यवस्थाओं की बात कही, तमाम स्कूल, अगर लखनऊ में बात करें, तमाम स्कूल हैं, बड़े-बड़े स्कूल हैं, उनसे अलग क्या व्यवस्था है जो आपको बिल्कुल अलग बनाती है? रिकॉर्ड बनाया है, लोग आज भी सीएमएस को नाम से जानते हैं, पहचान से जानते हैं।
भगवान का नाम है भाई साहब, और कुछ नहीं है।
अच्छा,
हाँ, यही भगवान का जो नाम है ना, क्योंकि किसी ने शायद बताया ही नहीं होगा, बच्चा माँ के अलावा किसी को जानता ही नहीं है, है?
हम्म, क्या बात।
तो हम लोग यही बताते हैं कि आपके जीवन का लक्ष्य भगवान को जानना।
अब तो नया परंपरा के साथ, क्योंकि आपको जिम्मेदारी मिली है, किस तरह जिम्मेदारी निभाएंगी? और यहाँ पर एक सिंपल सवाल रहेगा कि क्या कुछ और अलग करना चाह रही हैं और बढ़ाना चाह रही हैं जिससे कि सीएमएस के कीर्तिमान में और चार चांद लगें?
एक ही चार चांद लगना है, लगना है कि बच्चे भगवान के भक्त बने। और मैं यहाँ तक कहती हूँ कि what other children learn in twelve months in other schools, let them learn in six months, because they are been cradled in the cradle of the love of God.
ji ji, क्या Yes,
तो जो बाहर बच्चे बारह महीने में सीखते हैं, सीएमएस के बच्चों को छः महीने में सीखने दो, क्योंकि वो भगवान के प्यार के पालने में यहाँ पर पलते हैं। धन्यवाद। जय जगत।
तो ये थी हमारे साथ सीएमएस की फाउंडर डायरेक्टर भारती गांधी जी। इनका कहना है कि जो व्यवस्था है बिल्कुल अलग है, क्योंकि यहाँ पर हम डिवाइन एजुकेशन भी देते हैं, माँ बाप को भी यहाँ पर डिवाइन व्यवस्थाओं को समझाते हैं, बच्चों के संस्कार भी उसी हिसाब से डालते हैं, क्योंकि इसी इसी कारण यहाँ पर जो बच्चे अन्य जानकारी, अन्य ज्ञान बारह महीने प्राप्त करते हैं, वो यहाँ पर छः महीने में प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर केवल और केवल ज्ञान नहीं दिया जाता, बल्कि यहाँ पर संस्कार बताए जाते हैं। वो संस्कार जो लगातार बच्चों को गुणवान बनाते हैं, वही संस्कार जाके आगे एक नए भविष्य की आधार बनाते हैं। हमने पहले भी देखा है, जब युवाओं को आधार बना के चलेंगे और जब युवा ही संस्कारी होंगे तो निश्चित रूप से जो भारत का सपना है, विश्वगुरु बनने का सपना, वो भी पूरा हो सकेगा। और चूंकि यहाँ पर सीएमएस की परिकल्पना ही रही है विश्व शांति, तो जब ऐसे लोग निकलेंगे, संस्कारी लोग निकलेंगे, तो निश्चित रूप से जो विश्व शांति का, विश्वगुरु का सपना भारत का है, वो पूरा हो सकेगा।
कैमरा पर्सन दीपक के साथ गौरव श्रीवास्तव, Cnews Bharat, लखनऊ।
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।